हेलो डीदे स्टुडेंट्स एक बार फिट से स्वागता आप यूनिफर्म क्लासेज में हम पढ़ रहे थे क्लास एट की मैट सब्जेक्ट और हमने स्टार्ट कर दिया था चैप्टर नंबर परस्ट जिसका टाइटल है रेशनल नंबर तो आएए आगे देखते हैं अभी तक डेदर्ट में जो कुछ प्रोपर्टी सबस्के पहले अपने उसमें पढ़ाता क्लोजिट प्रोपर्टी में अपने क्या देख था कि दो अलग अलग रेशनल नंबर वह मिलके क्या एक दूसरे से रीक्ष adaptive स्यरिएक्शन करते हैं उसके बारे में पने देखा आज उसके बा रहे थे एड कर रहे थे multiply और डिवीजन जो कर रहे थे तो उसमें क्या effect पढ़ रहा था उसको बोलते हैं आप यह था आपका commutative property of rational numbers ओके उसके बाद में आता है एक लास्ट जो प्रोपर्टी है वो है जब कुछ time निकलेगा जैसे seven class आथ में पढ़े एड़ क्लास साथ में पढ़े नाइंथ आथ में पढ़े तो क्या तीनों के व्यवहार एक दूसरे से से होंगे या फिर किसी का किसी से ज्यादा और किसी का किसी से कम व्यवहार होता सला जाएगा मतलब ट्यूनिंग की बात जैसे इसको इस तरह से समझवाब कि ए जो है इसकी ज्यादा बनती है किस से सी से इसकी ज्यादा बनती है सी से एक बार ये लेकिन ये ग्रूप है ये पूरा ग्रूप है एक बार एक ही बन रही है सी से ज्यादा और ऐसे ही अगर मैं इस group को आगे देखूँ एक condition ये बन सकती है कि C की B से ज़्यादा बन रही है है तो group में लेकिन आप भी देखो इस group में अगर आप A को देखोगे second situation में A isolate हो गया और first situation में B isolate हो गया है तो बेटा group है लेकिन दोनों में अगर मैंने दोनों की जगे चेंज कर दी यानि दोनों ही relation चेंज कर दी है तो बेटा होता क्या है कि match में अगर आप ऐसे rational number जब एक साथ जब आप तीनों को कोई reaction में डालते हो तो उसका अलग effect पड़ता है और जब उसी group को जगे चेंज करके अगर आप उसको उसी group को दूसरी reaction में डालते हो सेम reaction में तो उसका अलग effect पड़ता है यह आज अपन इस associative property में पढ़ने वाले तो associative property को example ज़े समझते हैं और उसके लिए देखो example number first मैं बोलना चाहता हूँ आपको कि एक है मेरे पास rational number A एक है मेरे पास rational number B और एक है rational number C इन तीनों को अगर मैं एक साथ club करके add करता हूँ तो इनका sum जो आएगा वो और अगर मैं इन तीनों में से जैसे club करता हूँ इनको अलग-अलग A इधर भी देखो A plus B plus C अगर मैं इनको club करके ऐसे देखूँ कि इन दोनों का sum करूँ पहले और फिर A से जोड़ दूँ या फिर इन दोनों का sum करूँ पहले और C से जोड़ दूँ तो क्या इन इस reaction में LHS equals RHS आएगा की नहीं आएग और RHS और LHS equal आएगा ये ही बेटा associative property है addition, addition में associative property है कि आपका जो rational number है वो addition में associative property को show करता है क्योंकि यहाँ पे LHS equals क्या होता है RHS okay समझ में आया कैसे होता है example से समझो देखो एक तरफ मेरे पास rational number है जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे 3 by 2 plus 1 by 3 plus 1 by 6 अब देखो इसकी 2 situation बन सकती है क्या क्या situation बन सकती है आपको इसको इस तरह से solve करना है कि इसको आपको उपर वाले को solve नहीं करना आपको कैसे solve करना है सबसे पहले इन दोनों को club करो इसका जो answer आएगा ना उसके बाद इसको आप 3rd वाले से solve करना जैसे first situation इसमें क्या बनेगी 3 by 2 plus 1 by 3 सबसे पहले आपको इसको solve करना है इसका जो answer आएगा फिर उसको add करना है 1 by 6 से जो इसका answer आएगा वो और second situation बनेगी first वाले को drop कर दो और second और third को club कर दो 1 by 3 plus 1 by 6 इन दोनों को answer जो आएगा उसको first से add करना उसके बाद जो answer आएगा अगर ये दोनों answer equal आते हैं तो आपका associative property prove हो जाएगी क्योंकि ये क्या होगा ये LHS और RHS equal हो जाएगा solve करके देखो क्या answer आता है क्या दोनों time आपका answer 3 तो यहाँ पर आजाएगा 9 2 7 upon 6 that is equal to 7 upon 6 7 upon 6 कैसे आ रहा है बिटा तो solve करेंगे तब चेक करो देखे 7 upon 6 आ रहा है क्या इसका मतलब 2 इसका answer आ रहा है ठीक है ओके देखो तो यहां पर भी answer आएगा और यहां पर आएगा और यहां पर आएगा और जब इस तीनों को आप एक साथ करोगे तब भी क्या आएगा बिटा तो आएगा यहीं आप इसी चीज़ को मैं देखता हूं सब्ट्रेक्शन में क्या यह सब्ट्रेक्शन में भी चीज़ फोलो होती है कि नहीं होती है अब इसको चेक करो एक्जामपल आपके सामने है एक की वैल्यू है वन बाइट्री वी की वैल्यू है आपकी वन बाइट्री चलो इसमें पैर बनाके चेक करो एक बार आपको पैर बनाना है लासट टू से सबसे पहले पाई इसको होल करना सेकलट्रांक आपको इन दोंगो वो कि अधिए को अधिन के माएगी आपके पास में वगों फ़ंस-1 algunos इस पहले जब इसको मिमिल करोगे तो देखो फॉस्टrick करो एदर स्क्रीन पर देखो हुआ LCM आया 6, जब LCM 6 आया तो उपर इनका numerator क्या क्या बन जाएगा, इधर आएगा 2 और minus में आएगा 1, तो 2 में से 1 गया तो क्या बचा, 1 देखो मैंने यहां पर लिख रखा इसको club करके एक साथ, जब यहां पर यह 1 upon 6 बन गया, इसके value क्या बनेगी, 2 में से minus 1 करेंगे, तो क्य LCM आया, तो first का तो 1 रह गया, और minus का sign minus, और जब 6 कर रहे हो, तो यहां पर यह 2 से बन जाएगा, 4, चेक करो, यह mistake थी यहां पर, इस वज़ए से आपका answer जो था, उपर नीचे आ रहा है, यहां पर आया, 1 minus 4 upon 6, और जब आप इसको solve करोगे, तो यहां पर इसका answer क्या बन जाएगा, minus 3 by 6, जब इसको solve करोगे, तो आपका first situation का answer क्या आएगा, minus 1 by 2, first situation का answer minus 1 by 2, second में चेक करते हैं, second में देखो, 1 by 3 को ऐसे ही रखो, और minus का sign मैंने बाहर निकाल दिया, अंदर इसलिए बच गया, positive, 1 by 6 से, और minus 2 by 3, जब आप इसको solve करोगे, तो इसका pair बनेगा, देखो, यह रहा, इसमें देखो, LCM आया क्या, 6, LCM 6 आया है, और सब 6 आया है, तो यहां पर भी mistake हुई है, यह सर, चेक करने दो, 6 बनेगा, सर, उपर 2 था, तो सर, 2, 2, 4 होना चाहिए, यह पर, यह 4 हो गया, ओके, और जब आप इसको solve करोगे, तो इसका answer आयगा, minus का 3 by 6, इसके बाद में, आप जब इसको आगे देखोगे, तो 1 by 3, और minus already sign है, और minus अपने पास आया, तो minus, minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, कैसे हुआ, यहाँ पर देखो, इसका जो answer, यह जो step थी ना, इसका answer क्या बनेगा, यह step ऐसे बनेगी, 1 by 3 minus, और यह आएगा, minus 3 by 6, तो यह minus, minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, और यहाँ पर बनेगी situation क्या, आपकी 6 LCM, और 1 by, यह जो है, यह plus हो गया बीच में इनके, अदो को 6 LCM आया है, तो 3 का 6 बनाने के लिए 2 से multiply करना पड़ा, तो उपर भी 2 से, तो 1 तू जा 2, इसके बाद में, plus 6, तो जब आप इसको solve करोगे, तो यहाँ पर बन जाएगा, क्या, 2 plus 1, और 2 plus 1 upon 6 करोगे, तो यहाँ से आपका जो answer बनना चाहिए, वो चेक करो, किस किस का answer यह है, यहाँ पर इसलिए क्या हो गया, देखो, यह LHS और RHS से नहीं है, तो यह not equal है, और इसलिए आपका जो associative property है, यह subtraction में rational number शोर नहीं करता है, तो क्या लिखोगे, subtraction is not associative for rational numbers, अब है इसमें multiplication में अपन देखेंगे, associative property शोर करता है कि नहीं करता, थर्ड जो आता है, multiplication, चेक करते हैं, अपने पास जो situation है, क्या बनेगी? situation देखो इस तरह से बनेगी, A, A multiply B multiply C, box बनाओगे तो पहला जो box बनेगा, equals, A multiply B multiply C, पहला जो box बनाओगे, वो बनेगा A plus B, second बनेगा B multiply C, क्या ये equal है, अगर ये equal है, तो अपना associative property शोर करेगा, answer देखो, चेक करेंगे अपन example से, और example आपके सामने है, 2 by 3 multiply, 9 by 4 multiply, आपका यहाँ पर आ जाएगा, 12 by 4, चेक करो, क्या ये multiplication में associative property शोर करता है कि नहीं करता है, सबसे पहले आपको बनाना है, एक pair, ये वाला, second बनाना है, ये वाला pair, अगर किसी को कोई question में problem हो, तो बीच में पूँच सकते हो, शर्माने की या गबराने की जुरत नहीं है, 9 by 2, 9 by 2, वास्ट सिच्वेशन या second situation, चेक करते हैं, फोस्ट सिच्वेशन देखो, शॉल करते हैं, तो बाई 3, मल्टिप्लाइब, हाँ हाँ करो, मैं थोड़ी ना वोल रोओं पेटा, मैं थोड़ी ना रोक रहा हूं आपको, मैं तो यहां पर मेरे हिसाब से चेक कर रहा हूं, तो अड़ी ने स मता हूं, सब्सक्राइब, मैं वोल्यक्ति ना पक्नोचाइब, मैं ने टुन गमाजा हूं ना बाऋपाँ, इक्वाल ने टांट फेटो, मैं पόनचए हां नेन गमाजा हूं, कि यह सर काट अपी टीवी कि है सर इसमें स्लीव ओके नाइन पूर्ण पूर्ण करोगे आप हाँ वही है तो क्योशन नहीं समझ मैं है चलो पॉशन चेक करो पॉशन लिखो आप उसके बाद मुझे बताना कैसे इसको सॉल करते हैं सबसे पहला पॉशन है आपके सामने टू अपॉन त्री मल्टिप्लाई नाइन अपॉन फॉर ये बिटा एक पेर बना सबसे पहले इसको सॉल करना है इसका जो आंसर आए ना उसके बाद में आपको मल्टिप्लाई करना है उसको ट्वैल बाई फॉर से इसको चेक करो आप पहले इसको चेक करो और मैं दूसरा सबसे पहले इन दोनों को सवलकरना फिर जो आंशर आए वह आपको बाहर वाले से सवल करना है यह जो break it में हैं उसको पहले सोल करना है और मुझे दोनों का अंसर बताव लाजै। अबजाव सबसे क göz Nichtgg g next क्या देखने मिदों कि बारे नão एप डोनीव वनारे मैं सब्सक् 우린 या है फिर टोटल नाइन अपॉन ट्वेल डेट का नहीं अपन ट्वर्स नहीं को डियाएगा अगर आप उसको डारेक्ट मulटिप्लाइं करते हो न मिनेटर को नुमिनेटर से नमेटर को nominator से denominator को denominator से तो क्या आना चीए 9 टूजा 18 अपॉन 4 3 जा 12 यह आना चीए ना बेटा direct अगर आप multiply करते हो तो या तो आप इसको ऐसे करो फिर बाद में इसको आप cut करो अब जब आप इसको जब आपके सामने यह आ गया तो इसको cut करोगे तो क्या answer आएगा जब 2 से cut करोगे तो यह क्या आएगा 9 और जब 2 से नीचे वाला cut होगा तो यह क्या आजाएगा 6 अब देखो अभी भी cut हो रहा है further भी यह cut हो रहा है तो 9 को करोगे 3 से cut तो 3 time और यह 3 से 2 time तो answer क्या आएगा अपना ब्रेकिट का answer क्या आएगा बेटा 3 by 2 फर्स्ट मेथड तो इसको solve करने का यह है यह समझ में आया कैसे मैंने लिखा है 12 और 18 में अपना माइक जो है प्रोपर आप अन्म्यूट करके रखो बार बार में उसको म्यूट मत करो ठीक है तो 18 और 12 आया आपको समझ में आया कैसे मैंने यहां पर 18 और 12 लिखा है कि फर्स्ट मेथड तो इसका देखो यह है इसके बाद आप कट करोगे और कट करने के बाद अपना आंसर आएगा थ्री एपॉन त्री बाई टू सेकिंड मेथड देखो जब अपने को कट करना है तो बेटा इसको मल्टिप्लाई में मैंने आपको बताया कि मल्टिप्लाई सब्सक्राई में आप कर सकते हो ऐil एक दूस्रे के डिनो मिटर सोड एक दूसरे के जो जो आपके दिनो मिंटर ऑंडर वोते हैं हुसे कैसे देखो चूरी को यहां से कटकरोगेb्लाई से तो अन। स्थीर क्षा और यहां से अन्सर अपना इसनला से थ्री पैसर second method इसको solve करने का यह है जैसे आपको इजी लगे वैसे आपको solve करना है दोनों method समझ में आए सोम्या बीटा yes and no yes sir चलो आगे देखो अपना आगे question क्या बनता है question बनता है 3 by 2 multiply आगे वाला क्या है 12 upon 4 अब मुझे आप इसको solve करके बताओ इसका answer क्या आएगा या तो डायरेक्ट मुल्टिप्लाइब करो 3 by 2 multiply 12 by 4 इसको हाँ इसमें पॉइंस टूभी रिमेंबर दिये हैं तर यह जो आपने ही दिया नहीं सब्सक्राइब कैसे हुआ सब्सक्राइब करते हैं या फिर यहीं पर कट किया चलो टू से जब आप शेक्षिन को कट करोगे तो आएगा यहां पर 6 अब देको 6 और 4 भी तो कट ओर रहे हैं दिख रहे हैं ना तो 612 किस से कट और तू से तो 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 यहां पर आ जाएगा प्री और नीचे जाए जाएगा टू अब देखो उपर क्या बच गया उपर 3 होड़ वच गया और नीचे क्या बच जिए आज़ लिए नाइन और यहां पर नीचे क्या है यह समझ में आया मैंने कैसे कट किया चलो अब आपको मैं एक चीज एक नौट मैं आपको लिखाता और नीची उत जिसको बोलते हैं दीनो मी ऐता जब आप नूमीनेटर और डिनोमेटर आपके सामने है और ऐसे ऐसे रैस्टनल नंबर आपके पास में बहुत सारे हैं जिस हैं इसमें नुमनेटर डिनोमेंटर है multiply और फिर बाद में numerator और denominator है multiply तो multiply का एक rule होता है बेटा multiply का rule होता है कि आप जो है एक दूसरे को कभी भी कहीं पे भी cut कर सकते हो multiply में होता है यह only ठीक है addition, subtraction और division में यह rule नहीं लगा हो गया आप इसके numerator को इसके denominator से काट सकते हो one के third से काट सकते हो बस एक उसमें numerator होना चीए और एक उसमें denominator होना चीए कितना सा याद रखना है क्या याद रखोगे numerator denominator एक दूसरे से किसी के भी एक दूसरे denominator और numerator से cut हो सकते हैं आ गया समझ में चालो इस note को याद रखना तब आपका कभी भी मिस्टेक नहीं होगा रेशनल नंबर में चलो देखो इसका जो आंसर आएगा वो दोनों ही सिच्वेशन में क्या आएगा विटा नाइन अपॉन टू तोनों सिच्वेशन जब आप इसको सेकिंद सेच्वेशन करोगे तब आपका जो रेशनल नंबर है वह आपको अच्छी तरह दिखता है या फिर थोड़ा मोटा यूज करूं इसको टिवाइड करोगे सी अपॉन दी से और इसको डिवाइड करोगे इप से ठीक है ऐसी तीन आगलाग आपके सामने सिच्वेशन क्या बन सकती है फर्स सिच्वेशन देखो यह बनेगी इसमें फर्स सिच्वेशन बनेगी आपने जो फर्स्ट यहां पर रैसनल नमबर उसको छोड़ दो और बाकी जो दो है उनको ले लो आप ब्रैकिट में अब इपन पहले वाले एक को नहीं ले सकते हो सेकंड इसमें देखो क्या किया एपन भी डिवाइड बाइस सी अपन डी यह ब्रैकिट में डिवाइड वाइड वाइए अपन एफ देखो चीजें सारी सेमन इनके रेशनल नमबर सब के सेम मैं बस मैंने इनके पेर अलग- के सथ एकिया अपने इस से किया है अब इसे बनाो इसी का तो मतलव होता है बृट्टा प्रोपै के सही बनाते है चलो कि शाखेंपल देखो एक्जाम्पल आपके पास में 1 upon 2 divide by divide by 3 upon 2 divide by 7 upon 4 यह तो आपके पास में rational numbers हैं और pair बनाने हैं जैसे मैंने situation बताई हूँ ना pair एक pair आपको इस condition में बनाना है और एक pair आपको इस condition में बनाना तीन अलग अलग आपके सामने rational number है pair बनाओगे आप अपने हिसाब से ठीक है और चेक करो दोनों जब आप answer solve करोगे तो question solve करोगे तो आपके answer सेम आते हैं कि नहीं आते सो में बेटा question समझ में आगे आपको यह सर चालो हाँ आज भी बोलो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले इसको इसको solve करोगे तो यहां से प्रेकिट का solution आया ब्रेकिट से पहले क्या था ब्रेकिट से पहले था वन अपन टू जब इसको solve करोगे तो यहां पर solve होगा वन अपन टू मल्टिप्लाई सेवन अपन सिक्स तो यहां पर क्या बन जाएगा सेवन अपन ट्वैल यह आन्सर आयागा फॉर्स सिच्वेशन में क्या सबका फॉर्स सिच्वेशन में यह आंसर आया है यह जैसे मैं ने क्या वेसे सॉल कि है या कुछ और में थड़ से सॉल के आपने कि इस उन्हें यहीं काट चाला बढ़िया है। हो सेकिंद सिच्वेशन चेक करते हैं इसकी शीच्वेशन में देखो क्या बन जाएगा वन बाई टू थ्री ऐ टू और सेवन बाई फॉर चए हैं वन बई टू है डिवाइड बाई निरी बैटू टिवाइड बाई छेवन बाई पॉर 7 by 4 इसमें pair बनाना है पहले first का तो first का pair जब आप solve करोगे तो यहाँ पे आएगा क्या 1 by 2 multiply 2 by 3 2 से 2 cancel तो अपना answer क्या है यहाँ से answer आया 1 by 3 और divide by करना है अपने को 7 upon 4 इसको solve करोगे आगे 1 upon 3 multiply 4 upon 7 तो 4 upon 21 क्या यहीं सबका answer आया यहीं सबका answer आया ओके सुमें बेटा आपका भी यहीं आया प्रक्राइब बेटा सबके साथ में आप answer का reply किया करो जिससे के मेरे को पता लगता रहे कि हाँ आपको सबको समझ में आ रहा है ठीक है चालो देखो 4 upon 21 और 7 upon 12 दोनों answer अलग अलग है इसका मतलब आपका यह जो equation है यह equation एक दूसरे को follow नहीं कर रही है इसका मतलब आपका जो division जो है यह associative property शो नहीं करता है किसमें rational numbers में ओके देखो मेरी बास सुनो यहाँ पर अपना जो यह chapter का जो properties है यह सारी properties पूरी complete होती है इसके साथ ही मैं आपको कुछ एडिशन यहाँ पर दिखाता हूँ एक बार रुख अपनी अपनी बुक ऑपन करो और बुक में बेटा एक table दे रखिए मैंने properties of rational numbers नाम से यह लिए देखो इसमें आपके काम की चीज क्या है पहले वो देखो यहाँ पर अपने काम की चीज only इस चेप्टर में अपने क्या पड़ा है rational numbers की properties addition देखा subtraction देखा और multiplication देखा और division देखा rational number की properties अपने देखिए सबसे पहली property close property देखिए अपने closer property अपने देखिए तो closer property जो था addition में यह closer property के अंडर में था subtraction में भी था और multiplication में भी था लेकिन division में यह close property में नहीं था ठीक है इस में आपको सिर्फ टेबल में अभी यह चेक करना है उसके बाद second अपने देखिए थी commutative property और commutative property में अपने चार देखे addition, subtraction, multiplication और division rational number की बात करें तो commutative property में आपका addition था लेकिन subtraction नहीं था division फिट से था और multiplication था लेकिन division नहीं था अभी अपने देखा associative property अभी जस्ट अपन पढ़के आई है addition, subtraction, multiplication और division rational नमबर में अभी अपने देखा कि अपना addition जो है यह associative property शो करता है लेकिन यह जो subtraction जो है यह शो नहीं करता है multiplication आपका associative property शो करता है जस्ट अभी आंसर जो मैंने बता है उसके साब से आपका division जो है यह associative property रेशनल नमबर में शो नहीं करता है तो यह table में सिर्फ आपको रेशनल नमबर की बात बताई गई है इसके अलावा यह समझ में है ना टेबल का मतलब क्या था किसे को डाउट है इस टेबल से प्रोपर्टी रहा है कि सब्सक्राइब इस गोर्पर्टी थे माइं आपको सिर्फ यह यह बोक्स देखना है आपको रेशनल नमबर का वोक्स देखना now only? Okay, rational number, अपन पड़े हैं. 7th class में मैं आपको क्या पढ़ाया था? whole number की property और integer की property. 7th class में पड़े थे ये. तो ये बाते जो यहां पे repeat होयी है, ये भी आपको देखना है, कि whole numbers जो होते जो हते न, ये addition में close property शो करते हैं, subtraction में नहीं करते हैं. और यह multiplication में करते हैं, division में नहीं करते हैं, तो बेटा यह अलग-अलग numbers के अलग-अलग properties है, repeat हो रहा है only, ठीक है, integer में देखो, close property addition में था, और इसमें, subtraction में भी था, multiplication में भी था, लेकिन division में नहीं था, तो यह कुछ आपके सामने, तीन तरह के numbers जो थे, उसके बारे में ब रड़ा है, revision अगर आपको करना है, 7th class का, तो आप यह whole number और integer की property को लगा-लगा के check करना, क्या यह बात सही है, लिखी हुई है कि ने लिखी हुई है, ओके, तो यह देखो, तीन तरह की property, जो मैंने यहाँ पर बताई है, यह property अपन पिछले class में पढ़ चुके हैं, और वो ही बात यहाँ पर all numbers और integers में, जितने भी properties बन सकती थी maximum, वो यहाँ पर लिखी गई है, आपको check यह करना है, कि यह जो बाते लिखी है, वो सही है कि नहीं है,